हेलो दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है और हमारी सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे। हमारा जो प्रैक्टिस सेट है आने वाले सभी एग्जाम के लिए, उसमें टॉप थर्टी क्वेश्चन जीएस के हम सॉल्व करने वाले हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर में बार बार पूछे गए क्वेश्चन है, साथ ही साथ सारे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ बहुत इंटरेस्टिंग भी है। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं डेली अपडेट्स के लिए। इसके अलावा हमारा जो चैनल है 5 Minute GK, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जहाँ पर आपको शॉर्ट वीडियोस मिलेंगी। साथ ही साथ सबसे इम्पॉर्टेंट हमारा जो online study point mobile app है वो भी लॉन्च हो चुका है, जो आपके सभी एग्जाम की प्रिपरेशन में आपको बहुत हेल्प करेगा, जिसमें आपको free PDFs, ऑडियो रिवीजन, video सब कुछ एक ही जगह मिल जाएगा। बहुत सिंपल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जा करके डाउनलोड कीजिए। हम देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे किसका अवशोषण करते हैं? तो लगभग सभी को पता होगी ये चीज़, जो प्रकाश संश्लेषण होता है जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस, है ना। तो फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है प्लांट्स के, जो ट्रीज़ हैं, प्लांट्स हैं, उनके द्वारा की जाती है। तो वो क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना। इसी के बाद वो क्या रिलीज करते हैं, ओ टू यानी कि ऑक्सीजन, ओके। और ये का क्या कब होता है, ये जो प्रेजेंस होती है किसकी, सनलाइट की, ठीक है ना, in the presence of the sunlight, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकाश संश्लेषी वर्णक नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वह क्या है, एंथोसाइनिन, ठीक है। पर्णहरित हम बात करें, क्लोरोफिल जो है इंपॉर्टेंट होता है प्रकाश संश्लेषण के लिए, ठीक है। इसके बाद ये तीनों ही जो हैं फाइकोबिलिन और कैरोटिनॉइड तीनों ही इंपॉर्टेंट हैं, किसके लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए। लेकिन जो आपका एंथोसाइनिन होता है ये कहीं से रिलेटेड नहीं है, कहाँ से, फोटोसिंथेसिस से, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप, यही चीज़ एक्सप्लेनेशन में लिखी हुई है। हम बढ़ते हैं आगे, सौर ऊर्जा, ठीक है, यानी कि सोलर एनर्जी का अधिकतम स्थिरीकरण किसके द्वारा किया जाता है? सो द आंसर इज हरे पादप यानी कि ग्रीन प्लांट्स, ओके। जैसे कि हमने देखा था जो फोटोसिंथेसिस होती है वो भी होती है in the presence of the sunlight, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्थिक वृद्धि किससे संबंधित है? तो जो आर्थिक वृद्धि की हम बात कर रहे हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, तो वो रिलेट किससे करती है? सो, किसी अर्थव्यवस्था में कुछ अवधि तक प्रति व्यक्ति वास्तविक आय की निरंतर वृद्धि, ठीक है। समझ में आया इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होता है? तो किसी समय अवधि में किसी अर्थव्यवस्था में होने वाली वास्तविक आय की वृद्धि आर्थिक वृद्धि कहलाती है। आर्थिक वृद्धि अर्थव्यवस्था में परिमाणात्मक परिवर्तन से संबंधित होती है, जिससे राष्ट्रीय उत्पाद के आकार में परिवर्तन होता है, ठीक है।
हम बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सी जल विद्युत परियोजना तमिलनाडु में नहीं है? तो इनमें से कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर है that is Idukki. Idukki जो है कहाँ पर है? केरल में है। इसके अलावा अलियार, पेरियार और कुंदाह तीनों ही कहाँ पर है? तमिलनाडु में है, ठीक है। अलियार, पेरियार और कुंदा जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तमिलनाडु में है, जबकि इडुक्की जल परियोजना कहाँ पर है? तो it is in the Kerala. तो ये आप याद रखिएगा, इडुक्की काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं निम्नलिखित में से किस स्थान पर विद्युत जल शक्ति से पैदा, विद्युत जल शक्ति से पैदा की जाती है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है that is Mettur, ठीक है ना। सभी ने सुना होगा मेट्टूर बांध के बारे में। आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि कौन सी रिवर पर सिचुएटेड है, ठीक है। सो, हम बात करें मेट्टूर में विद्युत जल शक्ति से विद्युत पैदा की जाती है, जबकि एन्नौर, तूतीकोरन और नेवेली में तापीय शक्ति से विद्युत का उत्पादन होता है। तो डिफरेंस समझ में आया? किसी देश के साथ भारत की आ, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? So the answer is Bangladesh, ठीक है, चार हज़ार के लगभग है। हम बात करें इंडिया की तो ये जो लैंड बाउंड्री शेयर करता है सेवन कंट्रीज़ के साथ शेयर करना, और सातों के नाम आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले है पाकिस्तान, फिर है अफगानिस्तान, ठीक है, फिर है चाइना, फिर नेपाल, फिर भूटान, फिर बांग्लादेश और फिर म्यांमार। ये सेवन कंट्रीज़ हैं जिनके साथ इंडिया की बाउंड्री शेयर होती है। सबसे लंबी बाउंड्री है बांग्लादेश के साथ और सबसे छोटी जो है वो है अफगानिस्तान के साथ, ठीक है। देखिए मैंने कहा था चार हज़ार, तो चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लंबी है, ठीक है। और इसके बाद कौन कौन से जो स्टेट हैं जो इसको स्पर्श करते हैं, तो त्रिपुरा, मिजोरम, असम, मेघालय एवं पश्चिम बंगाल, ओके। आ, हम बात करें आधिक्य बजट, बजट की जो संतुति है वो की जाती है, ठीक है, तो तेजी के दौरान। भारतीय संसद के कामकाज में शून्यकाल का अर्थ है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पॉलिटी का। तो शून्यकाल का मतलब क्या होता है? तो जो प्रश्न काल और अगली कार्यसूची के बीच का जो समय होता है उसको क्या शून्यकाल कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार है, तो ये क्या है? एक विविध अधिकार है, ठीक है। पहले हम बात करें कि जो संपत्ति का अधिकार है, राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो क्या हुआ करता था? एक फंडामेंटल राइट, यानी कि मौलिक अधिकार हुआ करता था। तब हमारे टोटल सेवन थे, लेकिन इसको वहाँ से डिलीट करके इसको क्या बना दिया है? एक विविध अधिकार बना दिया है, ठीक है। तो अब फंडामेंटल राइट्स कितने हुए? सिक्स हुए।
निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति इटली का एक इटली के एकीकरण से संबंधित नहीं था? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होने वाला है दैट इज मुसोलिनी. ओके, हम देखते हैं इटली के एकीकरण का श्रेय मैजिनी, काउंट केवोर और गेरीबाल्डी को दिया जाता है। इटली के एकीकरण का जनक जोसेफ मैजिनी को माना जाता है और मुसोलिनी इटली से संबंधित नहीं था। ठीक है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के किन शहरों में परमाणु बम गिराए गए थे? द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, सभी को पता होगा। सो हिरोशिमा और नागासाकी, ठीक है, सिक्स्थ अगस्त 1945 और नाइन्थ अगस्त 1945, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था तो हिरोशिमा और नागासाकी इन दोनों पर जो Fat Man, little boy and Fat Man दोनों जो न्यूक्लियर बॉम्ब है वो गिराए गए थे, ठीक है, यूएसए के द्वारा। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के हिरोशिमा शहर पर 6 अगस्त को और नागासाकी पर 9 अगस्त 1945 को यूएसए द्वारा परमाणु बम गिराए गए थे। नेक्स्ट देख लेते हैं हम, निम्नलिखित में से किसके पतन से फ्रेंच क्रांति का आरंभ हुआ? तो इसका जो आंसर है दैट इज बेस्टील, ठीक है ना, सभी ने सुना होगा बेस्टील के दुर्ग के बारे में। तो ये सत्रह सौ नवासी में जो है लोगों के द्वारा इसको इसको पूरा डिवास्टेटेड कर दिया गया और वहीं से फ्रेंच रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ। रूसी क्रांति किस वर्ष स्टार्ट हुई, किस वर्ष शुरू हुई? तो आंसर है इसका 1917, यानी कि रशियन रेवोल्यूशन। नेक्स्ट देखते हैं, बॉस्टन चाय पार्टी की घटना का संबंध किससे है? तो इसका जो आंसर है दैट इज अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध, ठीक है। बॉस्टन चाय पार्टी की घटना अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध के दौरान 16 दिसंबर 1773 को हुई थी। किस संधि से प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो वर्सलीस की संधि थी, ठीक है ना, इसी के बाद जो है प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग है, अगर आप फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर के बारे में पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से आपको वो टॉपिक समझ में आएगा, काफ़ी ईजी है। मौलिक अधिकारों पर यथोचित प्रतिबंध कौन लगा सकता है? तो इसका जो सही आंसर है दैट इज संसद, यानी कि पार्लियामेंट। भारतीय संविधान के तहत मौलिक अधिकारों पर यथोचित युक्ति युक्त निर्वर्धन का प्रतिबंध संसद द्वारा विधि बनाकर लगाए जा सकते हैं, ठीक है ना, बाय लॉ। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? सो द आंसर है स्वामी विवेकानंद ने, ठीक है, इनके गुरु थे। अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम कब बनाया? तो इसका जो सही आंसर है दैट इज 1835 को, ठीक है। अंग्रेजों ने, हम बात करें, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम 1835, ठीक है, 1835 ईस्वी में बनाया था। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम बनाने में लॉर्ड मैकाले का महत्वपूर्ण योगदान रहा था, ठीक है। बुनियादी शिक्षा का विचार सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया था? तो इसका जो सही आंसर है दैट इज महात्मा गांधी, ठीक है, जो हमारे फादर ऑफ नेशन है उन्हीं के द्वारा।
निम्नलिखित में से किसे भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है? So the answer is Raja Ram Mohan Roy, जिनको मॉडर्न मैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखते हैं ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। तो ब्रह्म समाज के संस्थापक जो थे राजा राममोहन राय थे। राजा राममोहन राय भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन के अग्रणी थे। इन्होंने ही सती प्रथा, पर्दा प्रथा, बाल विवाह का विरोध किया था और इनका अंत किया था। और उन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 ईस्वी में की थी। ठीक है, शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा था? तो इसका जो सही आंसर है दैट इज दो बार। कब? आ, तो हम बात करें इन्होंने जो है पहली बार लूटा था सोलह में और दूसरी बार 1670 में। ठीक है, फरवरी सोलह और अक्टूबर 1670। ठीक है, इनका जो टाइम पीरियड है शिवाजी का वो देख सकते हैं आप। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी धारण की थी, so the answer is Chandragupta second. ठीक है, गुप्त वंश की अगर स्थापना करें, बात करें तो थ्री वन नाइन एडी में श्रीगुप्त के द्वारा इसकी स्थापना की गई। कई सारे इंपॉर्टेंट रूलर्स स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त को जो है भारत का नेपोलियन भी बोला जाता है। ठीक है, तो गुप्त वंश में हुए हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय ने जो है विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, तो ये स्वयं को चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य बुलाते थे। ठीक है, विक्रमांक या फिर विक्रमादित्य। और जो गुप्त काल है इसी को, इनका जो काल है इसको गुप्त काल का स्वर्णयुग भी माना जाता था। चंद्रगुप्त द्वितीय और किस नाम से जाना जाता था? सो हमने डिस्कस किया किस नाम से, विक्रमादित्य के नाम से। गुप्त काल के चांदी के जो सिक्के थे उनको क्या कहा जाता था? तो आंसर जो है इसका रूपक। ठीक है, गुप्तकालीन सिक्कों को हम बात करें सोने के सिक्कों को दीनार और चांदी के सिक्कों को रुपया कहा जाता था। हरिसेन निम्नलिखित राजाओं में से किसका राज कवि था? So the answer is Samudragupta. ठीक है, समुद्रगुप्त जो थे गुप्त वंश के शासक थे, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था। दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसे सौंपा था? तो so the answer is Malik Kafur. Madurai Pandyaraj की राजधानी थी। 1311 ईस्वी में दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने जो है उनके सेनापति थे आ, कौन? मलिक कफूर ने यहाँ पर आक्रमण किया। यहाँ का शासक वीर पांड्य राजधानी छोड़कर भाग गया और मदुरई तक पहुँचने वाला मलिक कफूर दिल्ली का प्रथम जनरल बना था। इन्होंने देवगिरी, वारंगल, काकतीय, मदुरै, जो मथुरा, सब जगह पर इन्होंने विजय प्राप्त कर ली थी। ठीक है, और खिलजी वंश की अगर हम बात कर लें तो जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा स्थापना की गई थी सन 1290 में, 1320 तक ये रहे हैं। सबसे कम टाइम के लिए जो डायनेस्टी रूल की थी दिल्ली सल्तनत में वो कौन सी थी? खिलजी डायनेस्टी। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं बाजार विनियमन प्रणाली जो है आरंभ की गई थी, तो इसका जो सही आंसर है दैट इज अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, ठीक है। बाजार विनिमय प्रणाली अलाउद्दीन खिलजी द्वारा आरंभ की गई थी। अलाउद्दीन खिलजी के बाजार नियंत्रण की जो पूरी व्यवस्था का संचालन है उसे दीवान रियासत नाम का अधिकारी देखता था, ठीक है। शहनाए दीवान वजीरत, शहनाए मंडी, कई सारे डिपार्टमेंट जो है इन्होंने बनाए थे। नेक्स्ट देखते हैं वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? तो ये भी कौन थे? अलाउद्दीन खिलजी ही थे, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने खलीफा के अधिकारों को मानने से इनकार कर दिया था। सो गाइस ये हमारी आज की वीडियो थी। आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.